दोस्तो अगर आप भी इंटरनेट यूज करते हैं तो ये वीडियो आपके लिए important होने वाली है क्योंकि जब भी आप अपने mobile data यूज करते हैं और notifications नाम मिलने के कारण कितना data खर्च हुआ है या फिर कितना data बचा है आपको नहीं पता चलता और इस वजह से कब data आपका खर्च हो जाता है यह आपको नहीं पता चलता तो इस वीडियो को पूरा देखते रहें इस वीडियो में बताने वाला हो कि आप data notifications बार में कैसे ला सकते हैं जैसा कि आप अभी अपने mobile screen पर देख सकते हैं तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं सबसे पहले चलते अपने mobile screen पर यहां पर आपको अपना mobile setting open करने के बाद आपको SIM card and mobile network पर क्लिक करना है अब यहां से scroll down करके थोड़ा सा नीचे आना है और set data plan पर क्लिक करना है दोस्तों आप यहां पर देख सकते हैं data usage notifications आपको अभी मैं दिखा देता हूं अभी notifications बार यहां पर कुछ भी शूर नहीं हो रहा है इसको on करते ही यहां पर data notifications बताने लगेगा आप देख सकते हो तो दोस्तों आपको इसको enable कर देना है बस यही एक छोटी सी setting करनी थे आपको अपने mobile में तो दोस्तों यह वीडियो आपको कैसी लगी comment में लिकर ज़रूर बताना और इसी तरह की और वीडियो अगर आप दे आपको कैसी करना थैंक यह वर वाचिंग दिस वीडियो गईस